Hello Guys, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, यदि आपके BlueStacks 5 में कुछ इस तरीके का ये एरर आ रहा है तो इसे आप कैसे सॉल्व कर सकते हो, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो गाइस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखते रहिएगा। और हाँ गाइस, इस एरर को सॉल्व करने से पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि ये जो एरर है ये क्यों आता है, उसके बाद मैं आपको इसका सॉल्यूशन बताऊंगा, ठीक है। तो गाइस ये जो एरर है, इस एरर के आने का ये कारण है कि जो 32 बिट का इंस्टेंस होता है उसमें जो सेटिंग्स है वो काफ़ी ज़्यादा हाई हैं, जो कि 32 बिट का जो इंस्टेंस है वो आपके पीसी में वर्क नहीं कर पा रहा है हाई सेटिंग्स होने के कारण। तो आगे वीडियो में मैंने इसके बारे में बताया हुआ है, आप वीडियो को बिल्कुल भी इसकी मत करना, ठीक है। तो गाइस अब आपको करना क्या है कि जब आपने BlueStacks 5 को डाउनलोड किया होगा तभी उसी के साथ एक मल्टी इंस्टेंस भी आया होगा कुछ इस तरह का। तो इसे आपको ओपन कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसे ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पर जो 32 बिट का ये इंस्टेंस है और यहाँ पर मैं इसकी सेटिंग्स पर जाकर आपको पहले चेक करा देता हूँ इसकी सेटिंग्स हाई है या नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसकी सेटिंग्स पर चला जाता हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर जो कोर है इसमें हाई सिलेक्ट है और रैम भी इसमें हाई सिलेक्ट है। तो यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर कोर चार कोर यहाँ पर सेलेक्ट है और जो रैम है वो चार जी बी रैम यहाँ पर सेलेक्ट है और जो इसकी बाकी सेटिंग्स हैं ये भी हाई सेलेक्ट है, ठीक है। तो अब आपको करना क्या है कि आपको 32 बिट का न्यू इंस्टेंस बनाना होगा और यहाँ पर जो 32 बिट का जो ऑलरेडी आगे से ही इंस्टेंस बना हुआ है इसे आपको डिलीट नहीं करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको न्यू इंस्टेंस पर क्लिक करके फ्रेश इंस्टेंस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको 32 बिट को सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। आपको 64 बिट को सिलेक्ट नहीं करना है, 32 बिट को सिलेक्ट करके नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करते हो उसके बाद इस तरीके ये पेज खुलकर आएगा। तो यहाँ पर आपको कोर सेलेक्ट करना है शुरू में, तो तो यहाँ पर आप कोर सेलेक्ट कर लेना। जैसे कि अगर आपके पीसी में आठ कोर हैं तो आप यहाँ पर चार सेलेक्ट कर लेना। तो यहाँ पर मेरे पीसी में चार कोर हैं तो यहाँ पर मैं टू कोर को सिलेक्ट कर लेता हूँ जो कि मीडियम है, और आपको भी मीडियम वाले को ही सिलेक्ट करना है। तो अब बात कर लेते हैं यहाँ पर रैम की। तो यहाँ पर मेरे पीसी में आठ जी बी रैम है तो यहाँ पर मैं चार कोर सेलेक्ट कर सकता हूँ, लेकिन यहाँ पर मैं दो जी बी रैम को ही सिलेक्ट करूँगा क्योंकि वो मीडियम है, यहाँ पर मीडियम शो कर रहा है इसलिए, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर ये रैम है और यहाँ पर जो चार जी बी रैम है ये यहाँ पर ये हाई शो कर रहा है और यहाँ पर जो मीडियम है जो कि यहाँ पर to G B RAM show कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं मीडियम को ही सिलेक्ट करूँगा, ठीक है। भले ही मेरे पीसी में आठ जी बी रैम है लेकिन मैं यहाँ पर to G B RAM select करूँगा। आपको भी टू ही सिलेक्ट करना है, अगर चार जी बी रैम है तो टू सिलेक्ट करना है आपको मीडियम वाला। और यहाँ पर आपको रेसोल्यूशन आपको यहाँ पर सबसे कम यहाँ पर सेलेक्ट करना है 1280 और 720, ठीक है, ये वाला सेलेक्ट करना है। और जो डीपीआई है, डीपीआई को यहाँ पर आप 240 ही रहने देना, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर आपको क्रिएट पर क्लिक करना है। तो आपका जो 32 बिट का जो इंस्टेंस है ये क्रिएट हो जाएगा। तो यहाँ पर ये क्रिएट हो चुका है। तो यहाँ पर आप चाहो तो इसे रीनेम भी कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं इसे नेम यहाँ पर चेंज कर देता हूँ। यहाँ पर ये BlueStacks 3 के नेम से सेव है, तो यहाँ पर मैं इस 3 को हटाकर यहाँ पर मैं लिख देता हूँ न्यू BlueStacks. तो यहाँ पर मैं न्यू लिख देता हूँ और स्पेस दे देता हूँ और इसके बाद यहाँ पर आपको सेव कर देना है। तो यहाँ पर मैं सेव कर देता हूँ और इसके बाद यहाँ पर आपको इसे स्टार्ट कर देना है। तो गाइस जैसे ही आप यहाँ पर स्टार्ट पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर ये स्टार्ट हो जाएगा और यहाँ पर गाइस आपको कोई भी एरर देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो गाइस उम्मीद करता हूँ कि आज की ये वाली वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलो गाइस मिलते हैं किसी और एक नई वीडियो में।